हाय गाइस, स्वागत है आपका अपने एक YouTube channel Akg study centre में। आज हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में टेंथ क्लास के विज्ञान यानी कि साइंस का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और कितना देखना है 200, जो कि VVI Objective Question होगा। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए, यह आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। तो यह वीडियो पार्ट सेवन है, यानी इससे पहले का वीडियो यदि आप नहीं देखें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वीडियो को जाकर जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यह आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। और वीडियो के अंत में आपको आंसर शीट भी इसका देखने को मिलेगा, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है एक उत्तल लेंस की क्षमता एक डायोप्टर है तो उस लेंस की फोकस दूरी है। यानी हमसे यहाँ पे पूछ रहा है क्वेश्चन कि एक लेंस की क्षमता जो है एक डायोप्टर है, कितना है, एक डायोप्टर है, तो उस लेंस की जो फोकस दूरी होगी वह कितना होगी। तो आपको पहले बता दें कि लेंस की क्षमता जो है उसे हम लोग P द्वारा व्यक्त करते हैं, किससे, P द्वारा। और P बराबर जो है वह वन बाई एफ होता है। क्या P बराबर वन बाई एफ होता है? और डायोप्टर को D से सूचित किया जाता है, उसे डायोप्टर जो है उसे मीटर में हम लोग मापते हैं। तो क्षमता जो है P, P का मान ही क्या दिया है, वन डायोप्टर दिया हुआ है। तो आप यहाँ पे इस फार्मूला पे बैठा के P बराबर वन बाई एफ से आप निकाल सकते हैं। तो P कितना दिया हुआ है, वन, यानी वन दिया हुआ है और वन बाई एफ फार्मूला में था, तो इसे आप तिरछा गुना करेंगे तो वन एफ बराबर वन आएगा, फिर और फिर एफ बराबर क्या आ जाएगा, वो एफ बराबर वन जो है तो आपका मीटर में है, क्या आया, एफ बराबर वन। तो एफ जो है वह फोकस दूरी का संकेत होता है। तो एफ जो है आपका वन मीटर आया, यानी यह एक मीटर। तो अब आप जानते हैं कि एक मीटर में कितना होता है, तो आपका एक मीटर में जो होती है वो आपका सौ सेंटीमीटर होता है, क्योंकि इसमें चारों जो ऑप्शन आप देख रहे हैं सेंटीमीटर में दिया है। तो एक मीटर जो होता है वह सौ सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अब आपको दो ऑप्शन तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे दस सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर जो है वह गलत है, लेकिन आप यहाँ पे कहिएगा कि ऑप्शन में दो है, एक में सी में है सौ सेंटीमीटर और एक में डी में है सौ सेंटीमीटर। तो आपको बता दें कि यहाँ पे अब आपको फिर से क्वेश्चन देखना है, आपसे यहाँ पे क्या पूछा है, उत्तल लेंस, यानी उत्तल लेंस पूछा है। तो आपको उत्तल लेंस की क्षमता जो होती है वह आपका धनात्मक होती है। क्या धनात्मक होती है, यानी प्लस का चिन्ह होता है। प्लस जो है वह धनात्मक संकेत और माइनस को ऋणात्मक बोला जाता है। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वह बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दो नंबर क्वेश्चन का रहा है, पराग नलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना किस प्रकार के अनुवर्तन से संबंधित है। यानी पराग नलिका जो है उसका बीजांड की ओर वृद्धि करना वह किस प्रकार के अनुवर्तन से संबंधित है। तो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है प्रकाशानुवर्तन, गुरुत्वानुवर्तन, जलानुवर्तन या रसायनानुवर्तन। तो आपको बता दें कि जो प्रकाश की दिशा की ओर गति करता है उसे प्रकाशानुवर्तन, और जो पृथ्वी के गुरुत्व की दिशा की ओर गति करता है उसे गुरुत्वानुवर्तन, और जो जल स्रोत की ओर वृद्धि करता है उसे जलानुवर्तन कहा जाता है, और रसायन किसी रासायनिक पदार्थ की विशेष की ओर वृद्धि करना रासायनिक अनुवर्तन कहलाता है। तो यह जो है आपका रासायनिक अनुवर्तन के उदाहरण है।
यानी पराग नलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना रसायनानुवर्तन कहलाता है। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तीन नंबर कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है? तो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है मेथेन, एथेन, एथीन और इनमें से सभी। तो आपको बता यहाँ पे पूछा है आपसे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। तो आपको पहले अभी वीडियो में इससे पहले का वीडियो यदि आप नहीं देखे हैं तो आप उसे जाकर जरूर देखिएगा, क्योंकि इससे पहले का video part one, part two, part three, part four, part five, part six तक बन चुका है। और यह जो वीडियो है आपका पार्ट सेवन है। तीस तीस करके आपको छः वीडियो में एक सौ अस्सी मिल गया है और ये आपका सातवां वीडियो है, इसमें आपको दो सौ प्लस होने वाला है क्वेश्चन। तो यह आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, यह VVI question है और यह एनसीईआरटी बुक में भी यही क्वेश्चन आपका मिलेगा। तो आपको यहाँ पे अब आपसे पूछा है कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का क्या उदाहरण है। तो असंतृप्त यहाँ पे सबसे पहले आपको बता, बता दें कि हाइड्रोकार्बन जो होती है वह आपका कार्बन और हाइड्रोजन, जिसमें केवल कार्बन और हाइड्रोजन हो वह आपका हाइड्रोकार्बन कहलाता है। तो अब आपसे हाइड्रोकार्बन में असंतृप्त हाइड्रो, एक संतृप्त हाइड्रोकार्बन है और एक असंतृप्त, तो इसमें आपसे पूछ रहा है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन निम्नलिखित में से कौन है। तो आपका असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का जो उदाहरण है आपका वह आपका क्या है, एथीन है। यानी असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में जो आपका आता है वह एल्कीन या एल्काइन श्रेणी के यौगिक आते हैं। तो मेथेन जो है यह एल्केन श्रेणी के यौगिक है और एथेन है ये भी आपका एल्केन श्रेणी के यौगिक है। तो एल्केन श्रेणी के जो यौगिक है वह आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन में आता है और एल्कीन या एल्काइन श्रेणी की यौगिक आपका असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में आता है। तो यही आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, तो पहले बता दें कि एथ मेथ एथ जो होता है तो मेथ में एन जोड़ेंगे तो मेथेन हो जाएगा, वह एल्केन श्रेणी का। एथ में एन जोड़ेंगे तो वह एथेन हो जाएगा, वह का वह संतृप्त हाइड्रोकार्बन का उदाहरण है। और उसी में एथ में हम इन यदि जोड़ रहे हैं तो वह एथीन हो गया, यानी यह एल्केन श्रेणी, एल्कीन श्रेणी का यौगिक है, इसलिए आपका यह असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का उदाहरण है। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा चार नंबर कह रहा है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा के पूर्ण पाचन का स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है। यानी ऑप्शन जो चार इसमें दिया हुआ है इसमें से पूछ रहा है कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा का पूर्ण पाचन का स्थल निम्नलिखित में से कौन है। तो आपको बता दें कि आपका जो है वह छोटी आंत या छोटी आंत को क्षुद्रांत भी बोला जाता है। क्या क्षुद्रांत यहाँ पे ब्रैकेट में दिया हुआ है, कहीं कहीं पे आपके सिर्फ छोटी आंत दे देगा या सिर्फ क्षुद्रांत दे देगा, तो आपको या कहीं कहीं पे ये दोनों ब्रैकेट में इस तरह से लिख कर मिलेगा, तो उसके लिए आप टेंशन नहीं लीजिएगा, छोटी आंत को ही क्षुद्रांत बोला जाता है। तो इसमें आपका छोटी आंत या क्षुद्रांत जो है वहीं पे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा का पूर्ण पाचन का स्थल है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है सामान्य अनुशीतलन रक्तदाब होता है। ऑप्शन में दिया हुआ है एक में अस्सी एम एम, बी में सौ एम एम, एक, सी में एक सौ बीस एम एम और डी में एक सौ तीस एम एम। तो आपको बता दें अनुशिथिलन जो है वह आपका हृदय का फैलाव होता है, यानी हृदय के फैलने को ही अनुशिथिलन या उसे डायस्टोल बोला जाता है। क्या? डायस्टोल। और उसके सिकुड़ने के हृदय का जो सिकुड़ना होता है उसे हृदय का सिकुड़ने को संकुचन या सिस्टोल बोला जाता है। तो हृदय का संकुचन और यानी सिस्टोलिक प्रेशर और डायस्टोलिक प्रेशर जो आपसे पूछेगा एस बाई डी यानी सिस्टोलिक प्रेशर बटा डायस्टोलिक प्रेशर बराबर आपका 120 बाई अस्सी होता है। क्या? 120 बाई अस्सी यानी डायस्टोल जो है वह अनुशिथिलन है और सिस्टोल जो है वह आपका संकुचन है। तो इसी में आपसे पूछा है अनुशिथिलन, तो अनुशिथिलन आपका कितना है? डी यानी 80 होगा और एम एम या मिलीमीटर में ही होता है, इसलिए आपका ऑप्शन ए में देख सकते हैं 80 एम एम दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट है। आशा करता हूँ कि क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा छः नंबर क्वेश्चन कह रहा है विद्युत आवेश का एस आई मात्रक क्या है, यानी विद्युत आवेश जो होते हैं उसका एस आई मात्रक क्या है। तो आपको बता दें विद्युत आवेश का एस आई मात्रक जो है वह आपका कूलम है। क्या? कूलम है, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इसमें और बता दें कि ये जो है आपका ओम जो है वह विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है, यानी विद्युत प्रतिरोध का एसआई प्रतिरोध का एसआई मात्रक जो है वो आपका ओम होता है, और एम्पियर जो है यह विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, और विभवांतर का एसआई मात्रक जो है वो आपका वोल्ट होता है। चलिए, और इसमें जब पूछा है वो आपसे पूछा है विद्युत आवेश का एसआई मात्रक, तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक जो है वो आपका कूलम होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सात नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सा उपधातु है, यानी इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से पूछ रहा है कि कौन सा आपका उपधातु है। तो आपको बता दें जेड एन जो संकेत है वो आपका जिंक का है। क्या? जेड एन जिंक का है, तो जिंक आपका धातु है। क्या? जिंक धातु है। उसके बाद पूछा है जर्मेनियम, जी ई जो है वह जर्मेनियम का संकेत है, इससे जर्मेनियम होता है, यानी जी ई को जर्मेनियम बोला जाता है। जिस प्रकार जेड एन जिंक का संकेत है उसी प्रकार जी ई जर्मेनियम का संकेत है, तो यही जो आपका है वह उपधातु है। और ऑप्शन सी में जो है वह आपका कैल्शियम यानी सी ए दिया हुआ है, ये भी आपका धातु है, और सी जो है आपका कार्बन का संकेत है, यह आपका अधातु है। यानी इसमें सिर्फ आपसे पूछा है उपधातु, इसलिए आपका उपधातु बी नंबर हो जाएगा, यानी जर्मेनियम, इसलिए ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आठ नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग यानी वर्ण, इसको वर्ण भी देगा कहीं पे और रंग, वर्ण को ही रंग बोला जाता है, यानी वायुमंडल में प्रकाश का कौन सा रंग अधिक प्रकीर्णन करता है।
तो प्रकीर्णन वही अधिक करता है जिसका तरंग दैर्घ्य कम होता है, यानी जिस भी रंग का तरंग दैर्घ्य कम होता है वह प्रकीर्णन अधिक करता है और जिसका तरंग दैर्घ्य अधिक होता है वह प्रकीर्णन कम करता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पूछ रहा है अधिक प्रकीर्णन, तो जो प्रकीर्णन अधिक होगा तो उसका अवश्य ही तरंग दैर्घ्य कम होगा। तो आपको बता दें कि तरंग दैर्घ्य इसमें नीला रंग का सबसे कम होता है, यानी सबसे कम जो है तरंग दैर्घ्य वाला रंग वह आपका नीला है, तो इसलिए इसका प्रकीर्णन जो है वह अधिक होता है। यानी इसका तरंग दैर्घ्य यदि आपसे पूछेगा इसी में कि सबसे कम तरंग दैर्घ्य वाला रंग कौन सा है तो भी आपका नीला ही होगा, यानी इसका तरंग दैर्घ्य कम और प्रकीर्णन जो है वह आपका अधिक होता है, यानी ऑप्शन नंबर बिल्कुल बी नंबर जो है वो आपका राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नौ नंबर कह रहा है संगमरमर का रासायनिक सूत्र होता है, यानी संगमरमर का रासायनिक सूत्र जो है वो आप क्या है। तो संगमरमर को ही कहीं कहीं पे खारिया दे देता है, क्या खारिया लिखा हुआ उसे इंग्लिश में चौक बोला, चौक बोला जाता है, सी एच ए एल के यानी चौक बोला जाता है, और हिंदी में उसे संगमरमर या खारिया भी बोला जाता है। तो इसका जो रासायनिक सूत्र है वह आपका सी ए सी ओ थ्री होता है। क्या सी ए सी ओ थ्री यानी calcium carbonate, C A calcium और सी ओ थ्री जो है वह कार्बोनेट का संकेत है। तो आप ऑप्शन नंबर सी में देख सकते हैं दिया हुआ है सी ए सी ओ थ्री, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है। अब एक बात और बता दें कि इसमें आपसे ये भी पूछ सकता है कि संगमरमर का रासायनिक नाम क्या है। यहाँ पे सूत्र जो पूछा है वहाँ पे आपसे रासायनिक नाम भी पूछ देगा, तो यहाँ पे आपको हिंदी में लिखा हुआ मिलेगा कैल्शियम कार्बोनेट, तो आपको वही मानना है सी ए जो है वह कैल्शियम है और सी ओ थ्री कार्बोनेट यानी कैल्शियम कार्बोनेट। तो रासायनिक नाम इसका कैल्शियम कार्बोनेट और रासायनिक सूत्र सी ए सी ओ थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दस नंबर कह रहा है रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग कहलाता है, यानी किसी भी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग क्या कहलाता है। तो इसमें ऑप्शन देख सकते हैं आप, ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में है अपचयन, बी में है उपचयन और सी में दिया हुआ है संक्षारण और डी में इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें, इससे पहले भी वीडियो में आपको बता चुके हैं ये क्वेश्चन कि ऑक्सीजन यानी जिस भी पदार्थ में ऑक्सीजन जुटता है, ऑक्सीजन जुटता है तो वह उपचयन अभिक्रिया कहलाता है, या हाइड्रोजन घटता है तो भी वह उपचयन अभिक्रिया ही कहलाता है, या ऑक्सीजन जुटता है और हाइड्रोजन घटता है यह साथ में भी हो तो भी यह उपचयन अभिक्रिया ही कहलाता है। और उसके बाद आपको बता दें अपचयन अभिक्रिया, तो वह सिर्फ इसी का उल्टा होता है। यानी अपचयन अभिक्रिया में ऑक्सीजन किसी पदार्थ से घटता है और हाइड्रोजन किसी पदार्थ से में जुटता है। तो यदि ऑक्सीजन घट रहा है तो वह उपचयन यानी अपचयन अभिक्रिया है, और हाइड्रोजन घट रहा है तो भी वह अपचयन अभिक्रिया है, या ये दोनों साथ साथ हो तो भी वह अपचयन अभिक्रिया ही होता है। और ये जो है आपका संक्षारण, यह किसी भी पदार्थ, जैसे आप देखते हैं लोहे को पे जब जंग लग जाती है तो वह झरने झरना प्रारंभ हो जाता है। यानी लोहे पर जब किसी मतलब कि उसे छोड़ देते हैं तो उसमें नम लग जाता है, यानी जंग कहते हैं उसे, तो वह झरना प्रारंभ हो जाता है। वही आपका संक्षारण का उदाहरण है। तो इसमें आपसे पूछा है कि किसी भी वस्तु में यानी रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग क्या कहलाता है, तो आप अच्छी प्रकार से बता सकते हैं कि क्या कहलाता है, तो आपका उपचयन कहलाता है। यानी ऑक्सीजन का योग हो रहा है, यानी ऑक्सीजन किसी पदार्थ में जुट रहा है तो आपका उपचयन अभिक्रिया। इसलिए ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है। आशा करता हूं कि आपको क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आया होगा। यदि इतना समझाने के बावजूद यदि आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन भी दबाना ना भूले, ताकि जब मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप वीडियो को जरूर देख सके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन एक उभयलिंगी जंतु है। यानी इसमें आपका क्वेश्चन दिया हुआ है कि इनमें से कौन एक उभयलिंगी जंतु है। ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन देखिएगा, केचुआ, बी में है कुत्ता, सी में है बिल्ली और डी में दिया हुआ है बकरी। तो आपको बता दें कि आपका उभयलिंगी जंतु जो है वो आपका केचुआ है। क्या केचुआ है, यह उभयलिंगी जंतु का उदाहरण है। यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बारह नंबर कह रहा है, ओजोन परत किस हानिकारक विकिरण से पृथ्वी को सुरक्षा प्रदान करती है। यानी एक ओजोन परत है वह किस हानिकारक विकिरण से पृथ्वी को सुरक्षा प्रदान करती है। ऑप्शन देखने का प्रयास करेंगे। ऑप्शन दिया हुआ है अवरक्त विकिरण, बी में दिया हुआ है तापीय विकिरण और सी में दिया हुआ है पराबैंगनी विकिरण और डी में इनमें से सभी। तो आपको बता दें कि ओजोन जो है वह ऑक्सीजन का ही एक समस्थानिक है और ओजोन का जो रासायनिक सूत्र होता है वह आपका ओ थ्री होता है। क्या ओ थ्री होता है? आपसे कहीं कहीं पे ये भी क्वेश्चन पूछ देता है कि ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु है, तो वह आपका तीन, यानी ओजोन ओ थ्री होता है, इसमें तीन परमाणु है ऑक्सीजन के। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन सिर्फ यही पूछा है कि ओजोन परत किस हानिकारक विकिरण से पृथ्वी को सुरक्षा प्रदान करती है। तो आपको बता दें ओजोन जो है वह पृथ्वी को पराबैंगनी किरणें से, यानी पराबैंगनी विकिरण जो है उसे पराबैंगनी किरणें भी बोला जाता है। तो पराबैंगनी विकिरण से ही ओजोन पृथ्वी को पृथ्वी को सुरक्षा प्रदान करती है। यानी यहाँ पे ऑप्शन सी में आप देख सकते हैं इस पराबैंगनी विकिरण से जो है वह त्वचा का कैंसर, मोतियाबिंद आदि रोग उत्पन्न होते हैं। इन्हीं सब की सुरक्षा ओजोन हमें करता है, यानी पराबैंगनी विकिरण से ओजोन पृथ्वी को बचाता है।
इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी जो है बारह का बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, निम्न में से कौन सा पर्यावरण अनुकूलन नहीं है, यानी इनमें से कौन सा पर्यावरण अनुकूलन नहीं है। ऑप्शन देखिए यहाँ पे आप समझ जाइएगा, क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आया होगा शायद। चलिए ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ ऑप्शन ए में दिया हुआ है पैदल चलना, बी में दिया हुआ है साइकिल से चलना और डी सी में दिया हुआ है मोटरसाइकिल से चलना, डी में इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें इसमें आपका दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा पर्यावरण अनुकूलन नहीं है, यानी पर्यावरण के अनुकूल नहीं है। पर्यावरण के अनुकूल कहने का मतलब जैसे किस चीज़ से हम चलना, इसमें से जो ऑप्शन दिया हुआ इससे हम किस चीज़ से चलना चलेंगे कि पर्यावरण प्रदूषित नहीं होगा। तो आप यहाँ पे देखिए, और पैदल चलना जो है इससे पर्यावरण प्रदूषित नहीं होगा, तो यह पर्यावरण का अनुकूल है। तो इसमें पूछा है अनुकूल नहीं है कौन, तो यह जो है आपका पर्यावरण के अनुकूल है, इसलिए आपका ऑप्शन ये नहीं होगा। अब उसके बाद बी नंबर में दिया हुआ है साइकिल से चलना। साइकिल से भी आप चलते हैं तो उसमें कोई तेल वगैरह नहीं डालना है, इसलिए उससे भी धुआं उत्पन्न नहीं होता है, तो उससे भी हमको पर्यावरण प्रदूषित नहीं होता है, इसलिए आपका ऑप्शन बी भी इसमें का गलत है। यानी यह जो है पर्यावरण के अनुकूल है, ये भी आपके पर्यावरण के अनुकूल है। तो अब आप इससे भी पता चल सकता है कि जो ऑप्शन नंबर ए और बी आपका गलत है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। ये तो आप बाद में देखते हैं, ऑप्शन नंबर सी पे देखते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है मोटरसाइकिल से चलना। तो आपको पता होगा कि जब आप बाइक से चलते हैं तो उससे कुछ ना कुछ धुआं उत्पन्न होती है और धुआं जो निकलती है तो उससे पर्यावरण प्रदूषित होती है। तो यह जो है चलना पर्यावरण के अनुकूल नहीं है। क्या यह पर्यावरण के अनुकूल नहीं है? इसलिए आपका क्वेश्चन वही पूछ रहा है कि पर्यावरण के अनुकूल कौन नहीं है इनमें से, तो आपका सी नंबर बिल्कुल राइट आंसर है। यदि इसमें से पूछता कि पर्यावरण के अनुकूल कौन है तो आपका ये ए और बी दोनों हो जाता। तो इसमें पूछा है पर्यावरण के अनुकूल नहीं है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने का प्रयास करेंगे। चौदह नंबर कह रहा है स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है, यानी स्वपोषी पोषण जो है उसके लिए इनमें से क्या क्या आवश्यक है। ऑप्शन ए में दिया हुआ है पर्णहरित, बी में दिया हुआ है सूर्य प्रकाश और सी में दिया हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू, इसी को बोला जाता है, और डी में इनमें से सभी। तो आपको बता दें स्वपोषी पोषण के लिए जो आवश्यक है वह ये तीनों है, यानी पर्णहरित, सूर्य का प्रकाश और कार्बन डाइऑक्साइड, ये तीनों आवश्यक है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पंद्रह नंबर कह रहा है नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कहाँ होता है। यानी नेत्र में प्रवेश करने वाली जो प्रकाश की किरणें होती है उसका अधिकांश अपवर्तन कहाँ होती है। तो आपको बता दें कि कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर जो है वह नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश की किरणों का अधिकांश अपवर्तन होता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कौन सा हाइड्रोकार्बन सबसे सरल यौगिक है।
यानी इसमें आप ऑप्शन देख सकते हैं, चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से पूछ रहा है चारों ऑप्शन में से कौन हाइड्रोकार्बन, ये चारों जो है आपका हाइड्रोकार्बन का उदाहरण है। क्या चारों हाइड्रोकार्बन का उदाहरण है? तो वही आपसे पूछ रहा है कि कौन सा हाइड्रोकार्बन सबसे सरल यौगिक है। तो आपको बता दें कि मीथेन जो है वह आपका सबसे सरल हाइड्रोकार्बन का उदाहरण है। क्या मीथेन एल्केन श्रेणी का सदस्य है और ये थेन भी एल्केन श्रेणी का ही सदस्य है, प्रोपेन भी एल्केन का ही और ब्यूटेन भी यह एल्केन श्रेणी का ही सदस्य है। इसमें आपका मीथेन जो है वह सबसे सरल हाइड्रोकार्बन है, तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सत्रह नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है दांतों को सफाई करने के लिए, यानी दांतों को साफ करने के लिए जो हम दंतमंजन का उपयोग करते हैं वह प्रायः होता है। यानी आप जो अपनी दांतों को सफाई करते हैं तो दंतमंजन से या कोलगेट से उपयोग मतलब कि साफ करते हैं तो वह आपके कोलगेट में होती है, वह किस प्रकार का होता है? क्षारीय होता है या अम्लीय होता है या लवण युक्त होता है या इनमें से कोई नहीं होता है। तो आपको बता दें कि आप जो दांत की अपनी सफाई करने के लिए जो दंतमंजन का प्रायः उपयोग करते हैं वह आपका क्षारीय होता है। यानी क्षारीय होता है वह अम्ल से अभिक्रिया करके आपकी दांतों की जो पे जो गंदा लगा होता है उसे साफ कर देता है और आपकी दांत चमकने लगता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अठारह नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है क्लोरीन परमाणु की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है। यानी क्लोरीन एक परमाणु है, मतलब सॉरी क्लोरीन परमाणु की बाहरी कक्षा में, यानी बाह्यतम को कहने का मतलब बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है। तो आपको पहले बता दें कि क्लोरीन की परम यह जो निकालने के लिए आपको चाहिए उसके लिए परमाणु संख्या याद होना चाहिए। यानी आपको एक से तीस तक कम से कम तो एक से तीस तक परमाणु संख्या आपको याद रहना चाहिए, क्योंकि क्लोरीन की परमाणु संख्या जो है वह आपके सत्रह होता है। कितना होता है? सत्रह होता है। और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है वह आपका one S two, two S two, two P six, कितना हो गया? छः दो आठ दो दस, two P six, three S two और उसके बाद होता है थ्री पी फाइव, कितना हो गया? थ्री पी फाइव। यानी आप देख सकते हैं पाँच दो सात छः तेरह दो पंद्रह दो सत्रह, यानी इसमें सत्रह इसका परमाणु संख्या जो होती है वह सत्रह होती है। और इसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इस प्रकार होती है one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. तो इसके बाहरी कक्षा में जो है यहाँ पे कोमा दे दीजिएगा, इसके बाहरी कक्षा में जो है वह यहाँ पे कितना है? टू है और यहाँ पे फाइव है, यानी फाइव टू प्लस फाइव कितना हो गया? सेवन। यानी इसके बाहरी कक्षा में सेवन इलेक्ट्रॉन यानी सात इलेक्ट्रॉन उपस्थित है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन आपका सी नंबर बिल्कुल राइट है। यानी आपको कहेगा कि जिस प्रकार आपका कार्बन का परमाणु संख्या छः होता है, आप जानते हैं कार्बन की परमाणु संख्या छः होती है, और इसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S कितना होता है? Two S two three P two हो जाएगा, यहाँ पे थ्री पी टू हो जाएगा, यानी one S two, two S two और थ्री पी टू हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं one S two, two, two four और टू सिक्स, यानी कार्बन की परमाणु संख्या छः है। इसकी बाहरी कक्षा में जो है आपका दो इलेक्ट्रॉन है, इसलिए इसकी इसकी बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है। तो यहाँ पे वही आपसे पूछ रहा है कि क्लोरीन परमाणु की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है, तो वह आपका सात होती है। कितना होता है? सात होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट है। तो वही आपसे यह भी पूछ सकता है कि क्लोरीन परमाणु की बाहरी कक्षा में यहाँ पे पूछा है कितनी इलेक्ट्रॉन है, और आपसे ये भी पूछ सकता है कि क्लोरीन परमाणु की संयोजकता क्या होती है या संयोजी क्लोरीन परमाणु में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होती है, तो भी आपका सात ही होता है। यानी बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन उपस्थित होता है उसी को हम लोग संयोजी इलेक्ट्रॉन बोला जाता है, इसलिए आपका संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या भी सात है, यानी बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या सात है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उन्नीस नंबर हमारा क्वेश्चन कहता है पुष्प का नर जननांग कहलाता है, यानी पुष्प का नर जननांग है वह क्या कहलाता है। तो आपको बता दें कि पुष्प का नर जननांग जो है वह आपका पुमंग या पुंकेसर कहलाता है। क्या? पुमंग या पुंकेसर, इसी को पुमंग को ही पुंकेसर बोला जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में देख सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है पुमंग या पुंक, यहाँ पे दिया हुआ है पुंकेसर, तो आपको वही पुमंग को ही पुंकेसर बोला जाता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वह बिल्कुल राइट है। लेकिन यहाँ पे एक बात और समझ लीजिए कि यहाँ पे सिर्फ आपसे पूछा है नर जननांग, और इसी जगह पे आपसे पूछ देगा नर के जगह पे मादा, यानी मादा जननांग आपका क्या होगा, तो उसके लिए आपका आंसर बी नंबर होगा, यानी मादा जननांग जो है उसको हम लोग ज्यांग या स्त्री केसर बोलते हैं। क्या? ज्यांग या स्त्री केसर बोला जाता है। इसलिए इसमें पूछा है नर जननांग तो आप पुमंग पुंकेसर मारिएगा, और मादा पूछेगा तो ज्यांग मारिएगा। चलिए आपका उन्नीस नंबर का जो राइट आंसर है वो आपका ए नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है, यानी ऑप्शन जो इसमें दिया हुआ है इनमें से कौन सा ऑप्शन गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है, यानी गंगा प्रदूषण के लिए वह उत्तरदायी नहीं है। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन दिया हुआ है गंगा में मछली पालना, बी में दिया हुआ है गंगा में कपड़ों का धोना, सी में दिया हुआ है गंगा में शव को बहाना, और डी में दिया हुआ है गंगा में रासायनिक अपशिष्ट उत्सर्जन, यानी गंगा में रासायनिक अपशिष्ट पदार्थों को उसमें उत्सर्जन करना। तो आपको बता दें गंगा में मछली पालना यह आपका प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है, क्योंकि गंगा में मछली पालने से क्या प्रदूषण फैलेगा? जी नहीं। गंगा में मछली, आप अक्सर गंगा में मछली देखते हैं, तो गंगा में मछली पालना यह आपका प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है। गंगा में कपड़ा धोना यह आपका इससे प्रदूषण बढ़ता है, यानी गंगा की जल जो है वो इससे गंदा होती है, इसलिए यह जो है प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है। गंगा में शव को बहाना, इस यह शव यानी लाश होता है, तो ये भी आपको प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है और गंगा में रासायनिक अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन करना भी ये आपका गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है। तो यहाँ पे पूछा है उत्तरदायी नहीं है, यानी वह आपका ऑप्शन नंबर ए है, बिल्कुल राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इक्कीस नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है किस वर्ण का, सॉरी यहाँ पे को नहीं होगा, गलती से मिस्टेक से टाइपिंग हो गया है, यानी किस वर्ण का तरंग दैर्घ्य सबसे बड़ा होता है। तो अभी आपको एक क्वेश्चन बताए हैं जिसमें पूछ पूछा हुआ था कि किस वर्ण का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। तो वहाँ पे आपको समझाए हैं कि जिस भी रंग का तरंग दैर्घ्य कम होता है उसका प्रकीर्णन अधिक होता है, तो उसमें आपका आंसर था नीला, यानी नीला रंग का तरंग दैर्घ्य कम होता है और प्रकीर्णन अधिक होता है। तो यहाँ पे आपसे पूछा है सबसे बड़ा, यदि सबसे कम पूछता तो आपका ऑप्शन नीला ही सही होता, लेकिन आपसे यहाँ पे फिर पूछा है तरंग दैर्घ्य सबसे बड़ा होता है। तो आपको बता दें लाल रंग जो है इसका तरंग दैर्घ्य सबसे अधिक होता है और इसका प्रकीर्णन जो है वह बहुत ही कम होता है, और इसी कारण आप अक्सर देखते हैं कि रेलवे के सिग्नल या किसी भी चीज़ के सिग्नल पे लाल रंग का कपड़े का उपयोग किया जाता है, यानी सिग्नल जो है वह लाल रंग का बनाया जाता है। तो लाल रंग जो है वह इसका प्रकीर्णन कम होता है, इसी कारण यह काफ़ी दूर से ही दिखाई दे देता है, जिसके कारण कोई भी व्यक्ति है वह सावधान अपना हो जाता है। तो इसीलिए इसका तरंग दैर्घ्य जो है वह अधिक होता है। तो इसमें आपसे पूछा है किस वर्ण का तरंग दैर्घ्य सबसे बड़ा होता है, तो आपका लाल रंग है। यह क्वेश्चन को भी आपको एक क्वेश्चन में भी, इसका दो नंबर का क्वेश्चन में भी पढ़ना है, वो आप जान लीजिए क्या है। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछता है कि लाल रंग का मतलब कि रेलवे के सिग्नल के लिए लाल रंग का उपयोग क्यों किया जाता है, तो आपका आंसर वहाँ पे वो यही हो जाएगा कि चूंकि लाल रंग का तरंग दैर्घ्य सबसे बड़ा होता है यानी अधिक होता है और इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है, और प्रकीर्णन कम होने के कारण, इसका प्रकीर्णन जो है वह कम होने के कारण यह काफ़ी दूर से ही दिखाई देने लगता है, इसी कारण रेलवे का सिग्नल लाल होता है। चलिए यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया, यानी यह जो है आपका वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, यहाँ पे एक नंबर में पूछेगा यानी किस वर्ण का तरंग दैर्घ्य सबसे बड़ा होता है, तो आपका लाल रंग है। यदि आपसे दो नंबर के क्वेश्चन में यदि आपसे पूछेगा तो आप उसे याद कर लीजिएगा और उसे भी लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बाईस नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है किस दर्पण का उपयोग सामान्यतः वाहनों को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में किया जाता है, यानी वह कौन सा वर्ण है जिसका उपयोग पश्च दृश्य दर्पण के रूप में किया जाता है, यानी वाहनों का। तो आपको बता दें पश्च दृश्य दर्पण यानी वाहन जो होती है, वाहन कहने का मतलब जो गाड़ी होती है, तो गाड़ी को जब चालक चलाता है तो उसके सामने एक, या आप भी बाइक जब चलाते होंगे तो आपको पता होगा कि बाइक के सामने, बाइक में आपको दो आईना लगा होता है, जो आपके दाहिने साइड में एक आईना होता है तो उसमें आप देखते हैं पीछे की वस्तु को, यानी पीछे की वस्तु कोई गाड़ी, आप यदि आपके पीछे से कोई गाड़ी आ रही है तो आप उसको काफ़ी दूर से ही देख लेते हैं। तो इस उसी का नाम है पश्च दृश्य दर्पण। यानी वह जो है कि वह कौन सा दर्पण होता है, समतल ऑप्शन दिया हुआ है, समतल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण या इनमें से कोई नहीं। तो वाहन में जो पश्च दृश्य दर्पण के रूप में प्रयोग किया जाता है वह आपका उत्तल दर्पण है। क्या? उत्तल दर्पण है, यानी आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। अब कहिएगा ये कैसे होता है, तो आपका उत्तल दर्पण जो है किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब वह काफ़ी छोटा बनाता है। क्या? काफ़ी छोटा बनाता है और सीधा प्रतिबिंब बनाता है। यानी उत्तल दर्पण प्रतिबिंब जो है वह आपका सीधा और छोटा बनाता है, जिसके कारण पीछे की वस्तु काफ़ी दूर से ही दिखाई हमको दे देती है। और उस प्रकार से आप यदि बाइक चलाते हैं तो आप बाइक को, यदि आपके पीछे से कोई गाड़ी आ रही है तो आप बाइक को साइड कर लेते हैं। तो इसलिए पश्च दृश्य दर्पण के रूप में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। यानी आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौबीस तेईस नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है, निम्न में कौन सा पद, यानी निम्न में कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है? क्या निरूपित करता है? यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन मिलेगा निरूपित नहीं करता है, और यहाँ पे कहीं कहीं पे देता है निरूपित करता है। तो आपको बता दें कि निरूपित जो करता है उसमें आपका ऑप्शन में ये दो रहेगा, ये दो बदल जाता है, लेकिन ये दो आपका ऑप्शन रहेगा। तो उसमें निरूपित जो करता है वह आपका आई स्क्वायर आर है, और निरूपित नहीं करता वह आपका I R square है। यानी यहाँ पे क्वेश्चन जब पूछेगा निरूपित नहीं करता है तो वहाँ पे आपका आंसर ये हो जाएगा, और निरूपित करता है तो ये आपका आई स्क्वायर आर है। अभी तो आपसे जो इसमें क्वेश्चन पूछा है कि निरूपित करता है, इसलिए आपका ऑप्शन ए ही बिल्कुल राइट है, और ऑप्शन बी, सी और डी ये जो तीनों है ये आपका गलत है। यानी विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को, विद्युत शक्ति को ही हॉर्स पावर बोला जाता है, यानी अश्व शक्ति। अश्व मतलब घोड़ा होता है उसे हॉर्स बोला जाता है, और शक्ति को इंग्लिश में पावर बोला जाता है, यानी हॉर्स पावर। और इसे एचपी भी बोला जाता है, एचपी भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये जो है ये वही पूछ रहा है कि विद्युत शक्ति को, यानी विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित इनमें से कौन करता है, तो आपका आई स्क्वायर आर है, यानी ए नंबर बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौबीस नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कवक में, यानी कवक में पोषण की कौन सी विधि पाई जाती है। तो आपको बता दें कवक जो है वह आपका मृतजीवी पोषण वाला जीव है। क्या मृतजीवी पोषण वाला जीव है? यानी यह जो है विषम यानी मृतजीवी जो है वह आपका विषमपोषी का ही एक भाग है। यानी विषमपोषी जो है वह तीन प्रकार के होती है, मृतजीवी पोषण, परजीवी पोषण और प्राणी संपोषण। तो आपसे पूछ सकता है कि विषमपोषी पोषण कितने प्रकार का होता है, तो वह आपका तीन प्रकार के होता है, मृतजीवी, परजीवी और प्राणी संपोषण, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे सिर्फ यही पूछा है कि कवक में पोषण की कौन सी विधि पाई जाती है, तो कवक जो है वह आपका मृतजीवी पोषण वाले जीव का उदाहरण है, यानी यह मृतजीवी पोषण वाले जीव है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 25 नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है निम्न इनमें से, यानी यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है 25 नंबर, इनमें से किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है? यानी फोकस दूरी जो लेंस इसमें दिया हुआ है इसमें से किसकी फोकस दूरी धनात्मक होती है? तो आपको पहले भी ये बता चुके हैं और आप जानते भी होइएगा कि उत्तल लेंस जो है वह आपके फोकस दूरी धनात्मक होती है। यानी उत्तल लेंस की फोकस दूरी आपको फर्स्ट क्वेश्चन ही आपको बताए हैं, उसमें आपका था फोकस दूरी प्लस सौ सी एम आपका आंसर आया है, यानी प्लस वन हंड्रेड सेंटीमीटर वहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं। यदि आपको नहीं याद है तो चलिए हम आपको फिर से दिखा देते हैं। वहाँ पे एक नंबर क्वेश्चन जो है वह आपका क्या है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन आपका ए नंबर था, क्या ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट था, यही सौ सेंटीमीटर। यह आपका उत्तल लेंस पूछा हुआ था, उत्तल लेंस की क्षमता, यानी सॉरी यहाँ पे उत्तल लेंस की क्षमता दिया हुआ था, यहाँ पे फोकस दूरी पूछा हुआ था, तो यह आपका प्लस में है, यानी यह धनात्मक है और अवतल लेंस की ऋणात्मक होती है। तो अब यहाँ पे आप देखिए वही क्वेश्चन आपका फिर पच्चीस नंबर में है, वही आपका पच्चीस नंबर में क्वेश्चन है कि इनमें से किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है। तो अब आप आसानी से बता सकते हैं कि वो आपका उत्तल लेंस है, और ऋणात्मक पूछेगा तो अवतल लेंस मारना है, ठीक है। चलिए आपका बी नंबर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छब्बीस नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है एल्युमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? यानी एल्युमिनियम जो है उस पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाना, यानी परत चढ़ाना या बनाना वही होता है, तो बनाने की प्रक्रिया जो है वह क्या कहलाती है? ऑप्शन देखते हैं, जस्तीकरण, एनोडीकरण, समृद्धिकरण और इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें एल्युमिनियम पे मोटी ऑक्साइड की परत चढ़ाना वह आपका एनोडीकरण कहलाता है। क्या एनोडीकरण, यानी आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सत्ताईस नंबर कह रहा है पीतरस कहाँ से स्रावित होता है? यानी पीतरस जो है वह आपका कहाँ से स्रावित होता है? तो आपको बता दें पीतरस आपका यकृत से स्रावित होता है। कहाँ से? यकृत से, यानी आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अट्ठाईस नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से, यानी निम्नांकित में से कौन पुनरुद्भवन का उदाहरण है? तो आपको पहले ये बता दें कि पुनरुद्भवन यहाँ क्या होता है, या पुनरुद्भवन जो है यह आपका क्या होता है। तो पुनरुद्भवन का जो अर्थ है वह आपका पुनर्जनन होता है। अब आपको शायद समझ में आ गया होगा कि यह पुनर्जनन क्या होता है। पुनर्जनन कहने का मतलब है कि पुनः फिर से जन्म लेना, यानी एक, एक ही चीज़ यदि एक बार मिट जाए तो वह फिर से, यानी उसका यदि कुछ अंश बच रहा है तो उससे वह पुनः जन्म ले ले रहा है, उसी का अर्थ पुनरुद्भवन होता है, यानी इसे पुनर्जनन भी बोला जाता है।
तो यही आपसे पूछ रहा है कि निम्नांकित में से कौन पुनर्जनन यानी पुनरुद्भवन का उदाहरण है। तो आपको आपका बता दें कि अमीबा जो है वह आपका, सॉरी अमीबा नहीं है, आपका हाइड्रा जो है वह आपका पुनरुद्भवन का उदाहरण है। यानी हाइड्रा का शरीर यदि इसको यदि टुकड़ा काट दिया जाता है, यानी टुकड़ा टुकड़ा कर देने से भी इसके टुकड़े, एक टुकड़े से भी पुनः एक जीव का निर्माण हो जाता है, यानी एक शरीर का निर्माण हो जाता है। तो इसलिए यह जो है आपका पुनर् पुनरुद्भवन यानी पुनर्जनन का उदाहरण है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, यानी आपका 28 नंबर का राइट आंसर ए नंबर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 29 नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है मानव हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी होती है। कोष्ठों दिया है, कोष्ठों नहीं दिया, यहाँ पे कोष्ठों की संख्या दिया हुआ है कितनी होती है, यानी ऑप्शन ए में दिया हुआ है दो, बी में तीन और सी में चार और डी में पाँच। तो यदि आपको याद है तो बता सकते हैं, नहीं तो हम बताते हैं कि आपका जो है मानव हृदय में कोष्ठों की जो संख्या है वह आपका चार होता है। कितना होता है? चार। अब आप ये आपको ये भी जान लीजिए कि चार क्या क्या होता है। तो आपको बता दें कि चार में जो है वह दो आलिंद होता है आपका, दो आलिंद होता है और दो निलय होता है। क्या? दो आलिंद और दो निलय होता है, जिसमें से दो आलिंद, एक बायां आलिंद और एक दायां आलिंद होता है, और निलय भी आपका एक बायां निलय और एक दायां निलय होता है। तो इसमें सिर्फ आपसे पूछा है कोष्ठों की संख्या कितनी है, तो वह आपका चार है, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है खाद्य पदार्थों को डिब्बे पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है, क्योंकि यानी जिंक का लेप होता है। लेप कहने का मतलब है कि खाद्य पदार्थों के डिब्बे पर जिंक के बजाय यानी जिंक का लेप न चढ़ाकर हम टीन का लेप चढ़ाते हैं, क्योंकि अब यहाँ पे ऑप्शन में दिया हुआ है टीन की अपेक्षा जिंक महंगा होता है, जिंक महंगा होता है। बी में दिया हुआ है टीन की अपेक्षा जिंक का गलनांक अधिक है। सी में दिया हुआ है टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है और डी में दिया हुआ है टीन की अपेक्षा जिंक कम अभिक्रियाशील है। यहाँ पे दिया हुआ है खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है, क्योंकि टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील होता है। यह यानी टीन की अपेक्षा जिंक जो है वह अधिक अभिक्रियाशील होता है, यानी आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। अब आपको बताए थे कि इसमें यह आपका तीस क्वेश्चन पूर्ण हो गया, और इससे पहले के वीडियो में आपको, इससे पहले यह वीडियो पार्ट सेवन है, यानी इससे पहले का वीडियो आप छः वीडियो बन चुका है, यानी तीस में आप और प्रत्येक वीडियो में आपको तीस तीस क्वेश्चन है, तो यानी आपका एक सौ अस्सी क्वेश्चन हो गया, और ये इस वीडियो में आपको तीस मिल गया, यानी तीस ऐड कीजिएगा तो यह आपका दो सौ दस हो गया, कुल क्वेश्चन आपका दो सौ दस हो गया। तो ये आपका इस प्रकार से आपका साइंस का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज समाप्त हो रहा है। यानी अब हम इसमें बोले हुए थे कि आपको 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देंगे, जो कि VVI Objective Question है, तो इसमें आपको 210 क्वेश्चन मिल चुका है। यदि आप इस 210 क्वेश्चन को अच्छी प्रकार से पढ़ लेते हैं तो इसके बाहर से एग्जाम में आपका नहीं आने वाला है, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। अब ये नहीं कि ये 210 क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में आएंगे, ऐसा नहीं है, इसी में से आपको एग्जाम में आएंगे क्वेश्चन, इतना गारंटी है। अब आपको बता दें कि इसमें आपको आंसर शीट देने के लिए बोले थे, तो यह आपका आंसर शीट है, यानी आप वीडियो पार्ट सिक्स देख रहे हैं, यानी सेवन देख रहे हैं, तो यह आपका आंसर शीट दिया हुआ है पार्ट सेवन का, यानी तीस क्वेश्चन देखे हैं, इसका आंसर शीट है। तो आप इसे चाहे देख सकते हैं और इसे स्क्रीनशॉट भी लेकर रख सकते हैं। अंत में आपको एक बात कहना चाहेंगे कि यदि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वरना नहीं कीजिएगा। यदि आप पसंद आया होगा और अच्छा लगेगा तो भी लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि इस वीडियो से अपने अगले दोस्त का भी हेल्प हो सके एग्जाम में और वो भी अच्छा नंबर से पास कर सके। इस वीडियो में इतना ही कहेंगे, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।